थोड़ी तो इंसानियत रख जैस्मिन, कोई बेचारा यहाँ हरामज़ादा। रख ले, तेरा दिमाग खराब हो गया। पकड़ी गई ना तो प्लेन छोड़ एयरपोर्ट है। कहाँ जा रहे हो?
मुजरा करने देखेंगी?
कॉमेडी।
Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की film crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलपलशन कारबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को twenty nine March two thousand twenty four में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget 75 करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जासमीन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट, तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम, कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर स्वे-, श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का रो-, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकांत इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेश्वरी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक, अ, जो कि फ़्लाइट के यानी, अ, फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक करप्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो, अ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को, अ, जो कि, अ, अ, एंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक, अ, राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन, अ, इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप इसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूं इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट, नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप उसे देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया।
तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलपलशन कारबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में। हाँ, तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी किन की आपको बता दूं, यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो कि यानी करीना कपूर खान जो जासमीन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में। हाँ, तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ, स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आप इसको बता दूँ, जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म Box - Office पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं, इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जासमीन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट्स होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊँगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूँ ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूं इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना, उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, ten by seven by seven की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget 75 करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर कुलभूष खरबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकांत इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं।
तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना, अब वो हो चुकी है बैंक करप्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी, तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊँगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूँ ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूं इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में।
जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलपलशन कारबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को twenty nine March two thousand twenty four में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget 75 करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम, कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर स्वे-, श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का रो-, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक, अ, जो कि फ़्लाइट के यानी, अ, फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक करप्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो, अ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को, अ, जो कि, अ, इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक, अ, राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन, अ, इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूं इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट, नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप उसे देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया।
तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आप इसको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी किन की आपको बता दूं, यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो कि यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोड रेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में। हाँ, तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ, स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आप इसको बता दूँ, जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म Box - Office पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं, इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊँगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूँ ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो।
अंदर जो वेटर का काम करती है ना, उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, ten by seven by seven की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget 75 करोड़ था, इस फिल्म ने एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर कुलभूष खरबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं।
तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना, अब वो हो चुकी है बैंक करप्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी, तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊँगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूँ ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूं इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में।
जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को twenty nine March two thousand twenty four में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget 75 करोड़ था, इस फिल्म ने एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम, कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर स्वे-, श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का रो-, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक, अ, जो कि फ़्लाइट के यानी, अ, फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक करप्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो, अ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को, अ, जो कि, अ, इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक, अ, राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन, अ, इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूं इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट, नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप उसे देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया।
तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आप इसको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म ने एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी किन की आपको बता दूं, यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो कि यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोड रेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप उसे देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में। हाँ, तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ, स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आप इसको बता दूँ, जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म Box-Office पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं, इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊँगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूँ ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलपलशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो।
अंदर जो वेटर का काम करती है ना, उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, ten by seven point seven की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget 75 करोड़ था, इस फिल्म ने एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आपको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आपको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर कुलभूष खरबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं।
तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना, अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी, तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊँगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी पच्चीस मिनट पच्चीस सेकेंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूँ ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूं इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में।
जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन खरबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को twenty nine March two thousand twenty four में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो पचहत्तर करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था twenty nine March two thousand twenty four में। और इस फिल्म को एक सौ अठारह मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म ने एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम, कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर स्वे-, श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का रो-, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक, अ, जो कि फ़्लाइट के यानी, अ, फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक करप्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो, अ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को, अ, जो कि, अ, इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक, अ, राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन, अ, इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप इसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूं इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट, नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप उसे देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया।
तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलपलशन कारबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आप इसको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म ने एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो कि यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोड रेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना अलोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप उसे देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन कारबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में। हाँ, तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ, स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आप इसको बता दूँ, जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म Box - office एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं, इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना, अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी, तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना। इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना लोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊँगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूँ ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप उसे देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नई न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूं इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन कारबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो।
अंदर जो वेटर का काम करती है ना, उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, ten by seven point seven की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूज़िक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget 75 करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आपको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आपको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर कुलभूष खरबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेश्वरी का रोल प्ले कर रहे हैं।
तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना, अब वो हो चुकी है बैंक करप्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी, तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना लोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूँ ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूं इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में।
जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन कारबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है एम डी बी पर। और इस फिल्म को twenty nine March two thousand twenty four में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो पचहत्तर करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुश राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूज़िक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था twenty nine March two thousand twenty four में। और इस फिल्म को एक सौ अठारह मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी आ, किन की आप इसको बता दूं। यहाँ पर जो आ, बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो के यानी करीना कपूर खान जो जास्मिन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम, कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर स्वे-, श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोडरेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का रो-, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक, अ, जो कि फ़्लाइट के यानी, अ, फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक करप्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो, अ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को, अ, जो कि, अ, इंजॉय करना लोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक, अ, राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन, अ, इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी पच्चीस मिनट पच्चीस सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप इसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है, आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको बता दूं इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट, नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप उसे देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया।
तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ, इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी, नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ 2024 में रिलीज़ की गई हिंदी लैंग्वेज की फिल्म crew movie के बारे में, जो कि क्रू एक कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है। और यहाँ पर हमें लीड कास्ट में देखने को मिल गए थी जो कि Kriti Sanon, करीना कपूर खान और यहाँ पर Tabu, diljit dosanjh, Kapil Sharma और यहाँ पर जो कि गुलफशन कारबंदा और यहाँ पर राजेश शर्मा और भी काफ़ी सारी कास्ट थी जो सपोर्टिंग रोल में देखने को मिली थी। तो ये सारी स्टोरी जो है ना तीन जो कि एयर होस्टेड के सॉरी एयर जो कि प्लान की जो अंदर जो वेटर का काम करती है ना उन्हीं के ऊपर बनाई गई फिल्म है। और यहाँ पर वो कैसे अपनी स्टोरी को जो कि लाइफ को गुजार रही हैं वो सारा कुछ दिखाया गया है। और यहाँ पर वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, कॉमेडी से भरी हुई फिल्म है और ये फिल्म बॉक्स पे एक सुपर हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म को दो घंटे का रनिंग टाइम मिला हुआ है, टेन बाय सेवन पॉइंट सेवन की रेटिंग मिल चुकी है IMDb पर। और इस फिल्म को 29 मार्च 2024 में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजेश ए कृष्णन ने। और यहाँ पर इस फिल्म को 85% लाइक भी मिल चुके हैं। और यहाँ पर इस फिल्म का जो Budget था ना वो 75 करोड़ था। इस फिल्म ने बॉक्स पर एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। और इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी रिलायंस जो कि रिलायंस इंस्टेंट एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर <clears throat> थोड़ा सा आगे बात कर लें इस फिल्म के बारे में, हाँ तो यहाँ पर आपको बता दूँ स्टोरी को लिखा था निधि जो कि मेहरा ने और मेहुल सूरी ने। और यहाँ पर प्रोड्यूसर थे एकता कपूर, रिया कपूर और यहाँ पर अनिल कपूर और यहाँ पर देव विजय पुरोहित जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर वगैरह थे। तो यहाँ पर आगे इस फिल्म के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ जो इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की थी वो अंजुष राजेश धवन ने की थी और यहाँ पर एडिट किया था मनन सागर ने और म्यूज़िक दिया हुआ था diljit dosanjh ने सॉन्ग्स को और बादशाह ने, राज रंजोद ने और यहाँ पर विशाल मिश्रा, अक्षय एपी और यहाँ पर भारत रोहित ने। और यहाँ पर इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूज़िक दिया हुआ था जॉन सावित्री जो कि अधूरी ने। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी Balaji motion pictures, Anil Kapoor films and communication network. और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी पेन मरुधर एंटरटेनमेंट। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 29 मार्च 2024 में। और इस फिल्म को 118 मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ है, यानी ये दो घंटे के आसपास का रनिंग टाइम मिला है। और यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी। Budget पचहत्तर करोड़ था, इस फिल्म में एक सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। तो आप इसको बता दूं इस फिल्म के अंदर आपको पहले भी बता चुका हूं, इस फिल्म के अंदर तीन जो के स्टोरी दिखाई गई है वो भी किन की आप इसको बता दूं, यहाँ पर जो बैंक क्राफ्ट जो उनका स्टोरी वगैरह है वो आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पर आप दोस्तों को तीन जो कि यानी करीना कपूर खान जो जासमीन का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जो कि फ़्लाइट अटेंडेंट्स हैं, यहाँ पर वो फ़्लाइट अटेंडेंट तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर जो कि जैस्मिन और यहाँ पर गीता और यहाँ पर दिव्या राणा की स्टोरी को दिखाया गया है। यहाँ पर इस फिल्म के अंदर जो कि diljit dosanjh जो कि इस फिल्म के अंदर कस्टम कस्टम ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिलते हैं। Kapil Sharma भी इस फिल्म के अंदर जो कि अपीयरेंस में देखने को मिल जाते हैं। राजेश शर्मा इस फिल्म के अंदर पृथ्वीराज मित्तल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्वेता चटर्जी इस फिल्म के अंदर विजय वेला का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर कुलभूष कारबंदा इस फिल्म के अंदर जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर इवान रोड रेज इस फिल्म के अंदर दिव्यास फादर का, का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर तिरुपति जो कामकार है ना वो एस आई माला का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस फिल्म के अंदर चारू शंकर हैं, सुधा मित्तल का रोल प्ले कर रही हैं। यहाँ पर रामाकंठ इस फिल्म के अंदर दया में मिस्टर राजेशवी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी। अब यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर तीन फ़्लाइट अटेंडेंट्स की स्टोरी को दिखाया गया है। वो एक जो कि फ़्लाइट के यानी फ़्लाइट के अटेंडेंट से होती हैं और यहाँ पर उनकी जो इसमें फ़्लाइट में वो काम करती हैं तो वो उनकी जो कंपनी होती है ना, अब उनका दिवालिया निकल हो चुका है। अब यहाँ पर उनकी जो कंपनी है ना अब वो हो चुकी है बैंक क्राफ्ट। अब यहाँ पर उनकी जो सैलरी वगैरह भी नहीं आ रही थी तो जिसकी वजह से वो अब काम से भी बाहर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो कैसे जो कि लोगों को लूटती हैं और यहाँ पर कैसे वो आ, लोगों को उल्लू बनाती हैं और यहाँ पर ये कॉमेडी के साथ तड़का दिखाया गया है और यहाँ पर आप उसको काफ़ी अच्छे जो कि सीन्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इस फिल्म के अंदर अडल्ट जो कि गालियाँ भी दी गई हैं। तो आप दोस्त अगर देखना चाहो तो इस फिल्म को फैमिली के साथ मत देखना, इस फिल्म को जो कि इंजॉय करना लोन में और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि जाके देखना। अब अगर आप अभी भी इस फिल्म को देखना चाहते हो तो ये फिल्म कहाँ पे देखने को मिलेगी वो भी बताऊंगा। अगर आपने ऑफिशियली इस फिल्म को देखा हुआ तो, तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन लाजमी बताना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे सॉन्ग्स की बात करें तो ये सॉन्ग्स वगैरह थे ना 25 मिनट 25 सेकंड के सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ थी और यहाँ पर हिंदी सॉन्ग्स थे और हिंदी सॉन्ग्स के जो म्यूज़िक राइट्स वगैरह यानी सॉन्ग के राइट्स वगैरह थे वो टिप्स म्यूज़िक के पास थे। और यहाँ पर इन इस फिल्म के जो कि टोटल आठ गाने थे, आठ गाने की लेंथ थी 25 मिनट 25 सेकंड और ये सारे सॉन्ग आपको यूट्यूब पर ऑफिशियली देखने और सुनने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे थोड़ा सा बात कर लें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को जो कि ऑफिशियली जो कि अब रिलीज़ भी करवा दिया गया है। अब यहाँ पर ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर भी आ चुकी है या नहीं वो भी बात करते हैं। लेकिन आप इसको बता दूं ये फिल्म जो कि आप जिसको बहुत ही पसंद आएगी, कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है आप इसको एक बार तो देखनी ही चाहिए। अगर आपने देख लिया है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी अपना ओपिनियन बता सकते हो और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको बता दूँ इस फिल्म के जो राइट्स वगैरह OTT राइट्स हैं वो नेट नेटफ्लिक्स के पास हैं। अभी तक इस फिल्म को ऑफिशियली जो रिलीज़ वगैरह है ना नहीं किया गया नेटफ्लिक्स के ऊपर, लेकिन इस फिल्म को अभी भी थिएटर में कहीं काफ़ी सारी जगहों पर लगी हुई है यह फिल्म। अगर आप देखना चाहो तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप दोस्त इस फिल्म को थिएटर में नहीं देखना चाहते, OTT का वेट कर रहे हो, तो इन फ्यूचर जब भी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स इंडिया पर। जी हाँ, सो नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें। और ये फिल्म बहुत ही जल्द जब OTT प्लेटफॉर्म पर आएगी तो अपडेट्स इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि जो भी नवी न्यू अपडेट्स आती हैं वो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर रहे थे crew movie की, जो कि ये 2024 में रिलीज़ की गई कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी। और आप दोस्तों को फिर से बता दूँ इस फिल्म के राइट्स वगैरह जो OTT राइट्स थे ना वो नेटफ्लिक्स के पास हैं। और यह फिल्म जब भी इन फ्यूचर आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी। जैसे न्यू अपडेट निकल के आती है या रिलीज़ होती है या फिल्म अपडेट जो भी आएंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दें।